स्वस्थ शरीर में ही ईश्वर का निवास होता है। यदि कोई व्यक्ति स्वस्थ नहीं है तो वो ईश्वर की बनाई इतनी प्यारी मानव शरीर संरचना का आनंद ही नहीं उठा सकता है। बेशक आप करोड़पति हो या अरबपति हो, अब अगर व्यक्ति स्वस्थ ही नहीं है तो वो भला धन का क्या आनंद ले सकता है। इसीलिए धर्म शास्त्रों में भी स्वास्थ्य का विशेष महत्व बताया गया है। अगर आप वास्तुशास्त्र को मानते हैं तो वास्तु के इन सरल उपायों को करने के लिए आप अपनी सारी बीमारियों को खुद से दूर रख सकते हैं। आइए जानते हैं स्वस्थ रहने के कुछ उपायों पर। शयन कक्ष घर का एक ऐसा स्थान होता है जहां व्यक्ति आराम करता है और अधिकतर समय बिताना चाहता है। कई बार हम ऐसा महसूस करते हैं कि यदि हमें शयन कक्ष में अच्छी नींद नहीं आती या सुबह उठने पर भी हमारी नींद पूरी नहीं हो रही होती है, इसका अर्थ साफ है कि शयन कक्ष में नकारात्मक ऊर्जा हावी हो रही है तो जल्द ही आपको बीमार कर सकती है। इसलिए शयन कक्ष कभी भी पूरी तरह से बंद नहीं होना चाहिए। सुबह की ताजी हवा आने के लिए कमरे में उपयुक्त खिड़की होनी चाहिए। शयन कक्ष में जूठे बर्तन बहुत अधिक समय तक नहीं रखने चाहिए। साथ ही साथ महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आपकी शयन कक्ष में कोई तस्वीर लगा रहे हैं तो नकारात्मक तस्वीर का तो बिल्कुल ही प्रयोग न करें। रात को सोते समय अच्छी नींद नहीं हो पाती है तो इससे आप खुद को बीमार बना रहे हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार नींद व्यक्ति को काफी बीमारियों से दूर रखती है। रात को सोते समय ध्यान दें कि आपका सर दक्षिण दिशा में सोते समय नहीं रहे। इन दिशाओं में इस प्रकार सोने से सर दर्द और अनिद्रा की बीमारियां व्यक्ति को परेशान करने लगती हैं। भोजन करते समय व्यक्ति को टेलीविजन नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से एक तो भोजन की जगह व्यक्ति का ध्यान टीवी की तरफ रहता है और वास्तुशास्त्र के अनुसार टेलीविजन से नकारात्मक ऊर्जा निकलती है जो हमारे मस्तिष्क पर और मन पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। व्यक्ति की अधिकतर बीमारियां तो रसोई घर से ही निकलती हैं। घर खरीदते समय या लेते समय इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि कहीं घर में शौचालय और रसोई घर आसपास तो नहीं है। वास्तु में ऐसा होना बीमारियों को आमंत्रण बताया गया है। वास्तु के अनुसार तुलसी का पौधा अपने आप में एक अचूक दवा है। यदि घर में तुलसी जी का कोई पौधा है तो ये छोटा सा उपाय है, यही कई छोटी और मौसमी बीमारियों को व्यक्ति से दूर कर देता है। साथ ही सूर्य की पेंटिंग, क्रिस्टल भी नकारात्मक ऊर्जा को व्यक्ति से दूर करते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।